सुपरमार्केट स्टोर पर आखिर क्यों नहीं होती है खिड़कियां, जाने क्या है इसके पीछे का रहस्य। नमस्कार, स्वागत है आपका NEWS8in पर। मैं हूं आपके साथ योगेश ठाकुर। दोस्तों, बिग बाजार और रिलायंस फ्रेश जैसे सुपरमार्केट स्टोर पर आप गए तो ज़रूर होंगे, आपने वहां शॉपिंग भी की होगी और लोगों को शॉपिंग करते देखा भी होगा। लेकिन क्या आपने शॉपिंग के दौरान इस बात पर गौर किया है कि आखिर इन स्टोर्स पर खिड़कियां क्यों नहीं होती? क्या आपने कभी इस बात को नोटिस किया है कि आखिर इसके पीछे कारण क्या है? अगर नहीं तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि इसके पीछे खास वजह क्या है।
सबसे पहली वजह इन स्टोर्स में खिड़कियां ना लगाने की एक ये भी है कि स्टोर्स के अंदर सूरज की रोशनी ना पड़े, क्योंकि स्टोर में रखी गई कई चीज़ें सूरज की रोशनी के कारण कम समय पर ख़राब हो जाती है और स्टोर्स में रखे कई सामान पर सीधे धूप पड़ने से उनके ऊपर की पैकेजिंग का रंग फेड हो जाता है, जिस कारण ग्राहक को वह सामान पुराना और ख़राब लगने लगता है और इसी कारण उसकी बिक्री भी नहीं होती है। वहीं इसकी अगली वजह यह भी है कि इस तरह के डिपार्टमेंटल स्टोर और सुपरमार्केट स्टोर्स अपने यहाँ इस तरह का माहौल क्रिएट करते हैं कि आपका ध्यान बाहर किसी और दुकान व स्टोर पर ना जाए और आप बिना ध्यान भटकाए ज़्यादा से ज़्यादा शॉपिंग कर सकें।
आपका ध्यान बाहर किसी दूसरी दुकान और स्टोर्स पर ना जाए और आप बिना ध्यान भटकाए ज़्यादा से ज़्यादा शॉपिंग कर सके। एक स्टडी में ये भी पाया गया कि सुपरमार्केट में शॉपिंग करते वक्त ग्राहकों का कनेक्शन कुछ देर के लिए बाहर के माहौल से बिल्कुल ख़त्म सा हो जाता है। ऐसे में आपका सारा ध्यान सिर्फ शॉपिंग पर होता है, जिस कारण आप अक्सर ज़रूरत से ज़्यादा शॉपिंग कर लेते हैं। इसके साथ ही आपको बता दूं कि एक वजह स्टोर की सिक्योरिटी भी है और आर्किटेक्ट्स के अनुसार सुपरमार्केट स्टोर पर खिड़कियां इसलिए नहीं बनाई जाती क्योंकि कई स्टोर्स के मालिकों का कहना है कि स्टोर्स में जितने कम एंट्री पॉइंट्स होंगे, स्टोर्स उतने ही सुरक्षित भी रहेंगे। वैसे ऐसे ही रोचक जानकारियों के लिए आप देखते रहिए NEWS8in। नमस्कार।